सन 1526-1857 भारती उपमादीप में मुगलों ने शाशन किया मुगल वन्षी की शुरुआत करने वाला पहला बाश्शा बाबर था जिसे हम जहीर उद्दीन मुहम्मद बाबर के नाम से भी जानते हैं बाबर उजबेकिस्तान से भारत आया था आगे चलकर इस वन्ष में उमाईयू, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब जैसे बाश्शा होए वीडियो को आखरी तक जरूर देखना आप मुगलों के बारे में साथ इसी बाते जानूगे जो वाकी आपको हैरान कर देगी आप देख रहे हैं माईनोरिटी न्यूज और मेहूं इमरान तो चलिए शुरू करते हैं नमबर बन मुगलकाल में अपरादियों को म्रत्यू दंड देने का जो तरीका था वो बहुत ही भयानत था अगर किसी को मौत की सजार सुनाई जाती तो उसे जमीन पर लेटा दिया जाता और हाती अपने पेरों से उसका सीना तोड देता या उसका सर उचल देता नमबर टू कोहिनूर के बारे में आप सभी जानते थी आज मैं आपको उससे भी बहुमल्य चीज़ के बारे में बताता हूँ जो कभी हमारे हिद्धूस्तान में हुआ करती थी और जिसके बारे में आज ज़्यादा लोग नहीं जानते उसका नाम है तक्त ताउबुस यह तक्त जो की हीरो जवारतों से जड़ा बेश किम्ती सीनासन था इसे बाशा शाजान ने बनवाया था इसमें ठोस सोने के छेप आये थे इसमें जवारतों, मोतियों और नीलम से जड़े दो मोर भी थी ताउबुस अर्बी भाशा का शब्द है जिसका अर्थ होता है मोर इसलिए इसे मयूर सीनासन भी कहा जाता था तब्त ताउबुस की किम्त सत्वी सदी में भी कर्ड़ रूबी में आकी गई थी और इसे बनाने में साथ लगे थी सारा सीनासन भी किम्ति रखनों हीरो और सोने का बना हुआ था और इसे बहुत खास मौकों पर ही राज़ दर्वार में लाया जाता था तखत ताउबुस पहले आगरे के किले में था लेकिन पाद में इसे दिल्ली के लाल खिले में लाया गया इतिहास में ऐसा तखत ना तो शाह जहां से पहले ना ही उसके बाद किसी दाज़ा माहराजा ने बनवाया था इरान का बादशाह नाज़िशाह ने जब दिल्ली पर हमला किया तो साली धन दोलत को लूट टेके साथ साथ वो तखत ताउबुस को भी अपने साथ इरान ले गया सन 1747 में नाज़िशाह की हत्या हो गई और इसके बाद अचानक ये सिहासन गायव हो गया तब से लेकर आज़ तक इसका कोई अता पता नहीं है ये आकिर कहां पर है समय समय पर सरकारे इसका पता लगाने की कोशिश करती रहती है दोस्तों आपको क्या रखता है तखते ताउबुस आज कहां हो सकता है कमेंट करके बताईएगा नंबर थी किसी जमाने में दुनिया का सबसे बेश इसकिमती हीरा कोहिनोर शाहजान के तक्त ताउस पर जड़ा हुआ था कोहिनोर के बारे में ये कहा जाता था कि जो इस हीरे का मालिक है वो पूरी दुनिया का मालिक है उस जमाने में वहिनूर की किमत इतनी थी कि उसे बेच कर पूरी दुनिया के लोगों को धाई दिनों तक खाना खिलाया जा सकता था सन 1749 तक ये हिरा मुगलों के पास रहा इरान का बादशाह नाजिशा धोके से मुगल बादशाह मुगलों के पगड़ी बदलकर कोहिनूर को भी चुड़ा ले गया ये हिरा कही मुगल बादशाह इरानी बादशाह से होता हुआ अंत में अंगलेजों के अधिकार में चला गया और आज भी उन्हें के पास में ये कोही नूर ही राए अकबर की इस सबसे बड़ी कामियबी थी उसके द्वारा बसाया गया सबसे बड़ा शहर्द जिसे हम फत्यपूर सीक्री के नाम से भी जानते ही इसे पहाड़ी पर बसाया गया था जहां पहले कोई बस्ती नहीं थी सन 1584 में एक इंग्लिश यात्री रॉल्फ भारत आया जिसने लिखा था फत्यपूर सीक्री लंदन से भी बड़ा शहर था अकबर एक कामिया पास्षा होने के साथ साथ काप रेवी भी था इस शहर का निर्मान अकबन ने अपनी निग्रादी में कर आया और खुदिने इसका नक्ष़ा बनवाने में मदद की पहले मोगर सामरा जी की राजधानी आग्रा हुँआ कर दी थी फत्यपूर सीकरी को अकबन ने नई राजधानी बनाया और पानी की कमी के कारण 15 साल में ही ये शहर छोड़ दिया गया और राजधानी को फिर से आगरा ले जाया गया इकिहास में पहले ऐसे कभी नहीं हुआ था कि एक इनसान के सपनों से इतना बड़ा शहर बसाया गया हूँ और उसे सिर्फ 15 साल में ही विरांग कर दिया गया हूँ नमबर फाइब दुनिया का सबसे बड़ा दरवाज़ा बाश्शा अकबन ने बनुए ऐसा आगरा से 36 किलोमेटर दूर फत्यपुर्शीक्री में मौजूद बुलन दरवाज़ा दुनिया का सबसे बड़ा परवेश दुआर है बुलन शब्त का अर्थ हुरता है महान या उच़़ग इस दरवाज़े को अकबन ने 1601 किस्यू में बनवाया था और यह करीब 177 फुट उचा है मौगल वर्शी के हुकमरानों में सबसे उपर हज़त आलमभीर और अन्जेब रहमत अलाई का नाम आता है जिसने हिंद के सबसे बड़े खिते पर फकीरी में बाश्चाहत की और और अन्जेब के बाद से ही हिंद में मुसल्मानों का जवाल भी शुरू हो गया नमबर सेवन तीर मार्च 1707 इस्वी को और अन्जेब की वफात हुई थी और अन्जेब बड़े सगीर के सबसे नेक बहादूर न्याई पिरिय बाश्चाहत थी और अन्जेब ने फकीरी में बाश्चाहत की इस वीडियो के लिए इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करना हुई झाल